अभी हाल में आपने देखा चंद महिने पहले की बात है पिछले वर्ष की नई संसत भवन के उधगाटन का बहिशकार किया भई नई संसत भवन डेड़ सो वर्षों तक चलेगी इसका भारती जनता पार्टी अत्वा प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी से तो कोई चना में टैक्स स्ट्रक्चर में एतिहासिक पैरडाइम शिफ्ट हुआ उसका वहिशकार किया जी ट्वेंटी अभी अभी हुआ पहली बार ऐसा हुआ कि 20 राष्टा ध्यक्ष और दुनिया के सबसे शक्तिशाली 20 देशों के राष्टा ध्यक्ष भारत में आये क्योंकि मैं पुनह विरंबरता से कह दूँ कि नॉन एलाइन समिट भी हुआ था पर नॉन एलाइन समिट उसमें वर्ल्ड का पावर सेंटर नहीं माना जाता था जी ट्वेंटी इस कंसीड़र पावर सेंटर उसमें महामहिम राष्टपत की द्वारा दिये गए भोज का भईशकार किया भारत की शक्ति का कितना बड़ा उद्वा था हमारे पुर्व राष्टपती रामनात कोविद जी और द्रोपदी मुर्मू जी के अभीभाशन का भैसकार किया जबकि वो हमारे राष्ट के पर्थम नागरिक है परन्तु ये एक संयोग की बात थी देखिए एक अनुसूच जात से थे एक अनुसूचित जन जाती से थी इसके बाहुद आपने वैशकार किया और अभी बाशन का वैशकार करके आपको मिलना क्या था ये भी बहुत इसपश्ट था याद करिए कारगिल विजय दिवस 2004 के बाद 2009 तक नहीं होता था क्यों कांग्रेस ने वैशकार किया इस फोट हुआ अटल विहारी बाचपेई जी की सरकार के नितुर्त में कांग्रेस ने दस दिन तक बयान ही नहीं दिया और फिर उसके बाद भी नकारत प्रकार की प्रक्रियाएं जबकि भारत ने पहली बारे कहा था कि वी आफ डिकलेर्ड नाव वी एफ बिकम दे निउक पहिशकार कर दिया इसी वहिशकार बहिशकार के चलते हुए जनता भी क्रमशा उनको सत्ता से वहिशकर्त करती चली जा रही है परंत उनकी बुद्द्य परिश्क्रत होने का नाम नहीं ले रही है आज जब आयोध्या में श्री राम लला विराजमान की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है और उस समय एक बार पुनह कॉंग्रेस ने अपनी उसी प्रवत्तिक अनुरूब क्योंकि ये भारत की इतिहास का इतिहासिक पल है यदि आजादी 800 साल की गुलामी के बाद हमें मिली थी 1947 में यदि भी कॉंग्रेसी कहते हैं 200 साल की गुलामी हम कहते हैं 800 साल की गुलामी तो ये 500 साल के संगर्ष के बाद भारत का वहस्वाभिमान उभर कर सामने आने जा रहा है जिसके की लिए सरदार पटेल ने कहा था सोमनात मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की समय कि जब जब भारत सोतंत्र हुआ था तो सोमनात की अट्टालिकाओं ने आकाश को छुआ था और उस अवसर पर यहां एक बात और इस पश्ट करना चाहता हूँ कोंग्रेस अपनी प्रवित्ति की अनुरूप है मैं आप लोगों के सुलब संग्यान के लिए कोट करना चाहता हूँ कि जब सोमनात मंदिर की प्रांट प्रतिष्ठा हो रही थी तो जवालाल नहरूजी ने 24 अपरेल 1951 को जाम साहब दिगविजे सिंग जो कि उस समय सौराष्ट के प्रमुक थे यानि लाइक टेकनिकली दे चीफ मिनिस्टर और उन्होंने जब इन्वाइट किया तो नहरूजी ने क्या लिखा था मैं बताना चाहता हूँ इसलिए कि कॉंग्रेस उसी परमपरा में चली आ रही है उन्होंने लिखा कि इस कठिन समय में समारो के लिए मेरा दिल्ली से आना संभव नहीं है पर आगे महत्पून बात लिखी इस समारो के बारे में मैं अपने विचार साफ कर देना चाहता हूँ मैं इस पुनरुत्थान वाद से बहुत परेशान हूँ मेरे लिए बहुत कष्ट कारक है कि मेरे राष्ट्रपती और मेरे कुछ मंतरी और राजप्रमुक के नाते आप सुमनात के इस समारो से जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि मेरे देश की प्रक्रतिके या नुरूप नहीं है और इसके परिणाम अच्छे नहीं होंगे यह 24 अपरेल 1951 सोर्स है सेलेक्टेड वर्क्स अफ जवाल अनहरू सिरीस टू वॉल्यूम सिक्स्टीन पार्ट वन बस वही तो परंपरा थी उसके बाद इंद्रा जी के जमाने में गोरक्षक संतों पे गोलियां चली इंद्रा जी के जमाने में 1976 में जब रूटीन खुदाई में राम मंदिर के खंबे निकल लए थे तो वाम पंती त्यासकारों के दवाओं में रुकवा दिया गया राजीव जी के जमाने में कारसेवकों के हत्या करने वालों का समर्थन हुआ पीवी नरसिमाराव जी के जमाने में पता नहीं क्या क्या हुआ वह आपको पता है और सुनिया जी के जमाने में आते आते राम कालपनिक होने का हलफ नामा तक हो गया यानि यह बहुत साफ है कि यह प्रवत्ति जो आज कॉंग्रेस ने दिखाई है एक मौका था कि आज आप अपने को बदल कर दिखा सकते थे परंतु आपने ऐसा नहीं किया परंतु मैं एक और बात इसपश्ट करना चाहता हूँ यह नहरू की कॉंग्रेस है यह गांधी की कॉंग्रेस नहीं है क्योंकि महात्मा गांधी का तो राजनेतिक दर्शन था राम राज्य महात्मा गांधी का नित्यका भजन था रगुपति राघव राजा राम महात्मा गांधी की समाधी पे लिखा हुआ है हे राम और आज उस रामराजिकी प्रान पृतिष्ठा का प्रारंब हो रहा है श्री गणेश हो रहा है और आप उसके साथ नहीं खड़े हैं इसका मतलब बहुत साफ है कि ये गांधी की कॉंग्रेस और नहरु की कॉंग्रेस का अंतर भी अब बिलकुल साफ हो गया है और आज इस अवसर को जो इन्होंने अपने हाँ से गवाया है ये कॉंग्रेस के अंदर का भारती ये संस्कृती हिंदू धर्म और हिंदुत के पृति जो विरोध है उसको दर्शाता है अब बताईए इससे अदा क्या होगा कि शीराम जन्भूमी केस में जो बाबरी मस्जित पक्ष के पक्षकार इकबाल अंसारी थे उनको इन्वाइट किया गया है ये हिंदु धर्म की महान उदारता के परंपरा की अनुरूप है गोली चलाने वालों को भी इन्वाइट किया गया बताईए वो आने को तैयार है जो मुख्य पक्षकार थे मगर चंद कटरपंथी वोटों की तिजारत की गला काट प्रतिसपरधा में कॉंग्रेस और कॉंग्रेस गोत्र के सारे दल कॉंग्रेस की परंपरा के सारे दल आज हाहाकार मचाने को तैयार है तो आपने एक हिंदी में कहवत सुनी होगी न कि मुद्दई सुस्त गवाचुस्त यहां तो मुद्दई साथ में आके खड़ा हो गया है मगर इसके बावजूद इन लोग के मन में अभी भी वहलोभ दिखाई पढ़ रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि एक कहवत होती है कि राम नाम कड़वा लगे और प्यारा लागे दाम तो दुविधा में दोनों गए न माया मिली न राम मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ इस प्राण प्रतिष्ठा का बहिश्कार करके कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस की परंपरा कॉंग्रेस गोत्र के जितने दल हैं उन्होंने इस पष्ट कर दिया है कि वो राजनेतिक दृष्टि से निश्पार तो होते ही जा रहे अब उनकी प्रतिष्ठा भी समाप्त हो गई श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रतिया आपके मन में जो भी इर्शा है द्वेश है इंफिरियाटी कॉंप्लेक्स है उसको लेकर आप भारत के विरोध तक चले जाते थे आज भगवान के विरोध तक चले गए इसलिए मैं यह भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि एक बार स्वीराम जन्भूमी ट्रस्ट ने जब इन्वाइट किया था तो उन्हें सद्बुध्याई होती तो शायद वो अपने पूर्व कर्मों का परिशकार करने के लिए आ जाते हैं वैसे कॉंग्रेस पार्टी के अंदर ही कई नेता इसका विरोध कर रहे हैं क्योंकि शायद उनके मन में ये भी हो वो जो एक पुराना भजन है न मैली चादर ओड के तेरे द्वार पे कैसे आऊं क्योंकि इतने पाप किये हुए हैं उन्होंने परन्तों आज उस पाप के परिमारजन का वसर था वो भी आपने छोड़ दिया है तो इसके लिए मैं रा प्रक्षोता ना उस पर फूल नहीं उकते कभी बेंथ पर फलो फूल नहीं आते बैंबू जिसको कहते हैं उसी प्रकार विरंच अर्थात ब्रम्हा जी के जैसा भी आपको योग्य गुरू मिल जाए फिर भी जो मूर्ख लोग होते हैं उसे शब्दशाना कहा जाए चिसम मूरक हरदय नचेत इस कारण से उनके हरदय में यह चेतना नहीं आ पा रही है पर अंतुमें पुना इस पश्ट करना चाहता हूं कि हर एतिहासिक अवसर का विरोध करते करते कॉंग्रेस ने आज भारत भारतियता कि स्रिष्टतम मूल्यों के पृतीक भगवान श्री पृतित में भी कट्रपंथ की राजनीति हम किसी समुदाय की बात नहीं करें कट्रपंथ की राजनीति अधिक महत्वपून है और राश्ट के आदर्श और प्रेणा कम महत्वपून है इसलिए मैं ये अभी कहना चाहूंगा कि भगवान राम वो आदर्श है जो सभी मत संपरदायों के लोग बांगते है दुनिया का सबसे बड़ा बौद देश थाइलेंड का राजा टाइटिल होल करता है किंग रामा देंथ सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडोनेशिया में पृतिशत के हिसाब से भारत से यदा रामायन होती हैं सारे पात्र मुस्लिम होते हैं लगबख साथ पृतिशत देश जहां लोग जहां नास्तिक हैं वहां साउथ कोरिया की लेड़ी मानती है कि उसका वंश परंपरा भगवान राम से है परंपर अफसोस की बात यह है कि यहां पर जो लोग अपने को गांधी का स्वेंभूत रादिकारी कहते हैं वो इसके विरुद्ध खड़े हैं अफसोस की बात यह है कि आज तक उन्होंने अपने बाकी कर्मों के लिए कभी माफी नहीं मांगी है मगर यहां पर उनको विरोध नजरा रहा है तो इसलिए मैं इस पश्ट रूप से कॉंग्रेस से कहना चाहूंगा कि आप इसके द्वारा यह साफ इस पश्ट कर दीजिए कि अब आप अपने पुराने बयान पे कायम है कि नहीं श्री पीवी नर्समाराव ने दिसंबर 1992 में कहा था नहीं वा तथा कतित मस्जिद दुबारा बनवाएंगे वो बयान से तो भहिशकार किया नहीं अपना विड्रॉ किया नहीं और इससे विड्रॉ कर रहे हैं यह दर्शाता है कि कॉंग्रेस के अंदर की मूल प्रवत्ति क्या है दन्यवाद देखे यह आयोजन श्री राम जन भूमी ट्रस्ट के द्वारा हो रहा है और भगवान के द्वार पर अपना पराया किसको नजर आता है भगवान के द्वार पर इस दल और उस दल का कौन नजर आता है परन्तु हमने तो कभी नहीं कहा कि शिराम जन भूमी के विरोध में आपके नेता वकील का चोला उड़कर खड़े होते थे इसलिए इसका किसी संगठन विचार से कोई मतलब नहीं ये भारती ये संस्कृती भारती ये परंपरा के स्रेश्चतं मुल्यों का प्रतीक है इसलिए इसके बारे में वो करना सिर्फ एक बहाना ढूनना है जैसे किसी को कोई कारिण न करना हो तो वो बहाना ढूनता है कि किस आधार पे हम इस चीज के में अवरोध उत्पन करें तो चूंकि ये सदा सरवदा से अवरोध उत्पन करते रहे थे तो अंतिम समय पे भी कुछ ना कुछ विगन उत्पन करने का प्रयास कर रहे है परंदो आप आश्वस्त रहिए महान भारत की विकास यात्रा की प्राण प्रतिष्ठा मोदी जी के नेत्वर्तों में हो चुकी है और अब भारत के सांस्कृतिक उत्थान और सांस्कृतिक गौरव की प्राण प्रतिष्ठा और सांस्कृतिक स्वाभिमान की प्राण प्रतिष्ठा शीराम जन मुहमी ट्रस्ट के द्वारा इस कारिक्रम के द्वारा हो रही है ऐसा है कि चौपाई है सकल पदारत हैं जगमाही कर्म हीर नर पावत नहीं तो सभी अच्छे-च्छे अवसर संसार में उपलब्ध हैं परन्तों कुछ लोग जो अपने कर्म से हीन होते हैं उन्हें प्राप्त नहीं होता इसलिए हर एतियासिक अवसर भागीदार बनने से कॉंग्रेस वंचित रहती है और उसका विरोधी के रूप में खड़ी हो जाती देखे ऐसा है कि कुछ लोग चंद विदेशी इतिहासकारों के दारा पढ़े गए इतिहास के से उनके दिमाग इतने भरे हुए हैं कि उसके लिए क्या कहा जाए वैसे तो उनसे अगर पूछा जाए कि कौन सी किताब में लिखा है तो बता नहीं पाएंगे तो उनके लिए मैं एक ही पंक्ति कहना चाहूंगा कि अपने वतन पर सदियों तक है रही हुकूमत गैरों की लेकिन कुछ चेहरों पर अब तक धूल है उनके पैरों की ये लोग उसी केटेगरी के हैं